हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पे। आज मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए रेलवे ग्रुप डी के रिगार्डिंग। एक्चुअली ये ग्रुप डी नहीं है, NTPC और पूरी vacancy NTPC, ALP और ग्रुप डी, मतलब रेलवे की सभी vacancy के रिगार्डिंग मैं आज दो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो बहुत ही बड़ी है। और जो भी दोस्त एक्चुअली वेट कर रहे हैं नई vacancy के आने के लिए, तो नई vacancy के रिगार्डिंग ये अपडेट है। और नई vacancy का वेट करने वालों करने वाले कैंडिडेट्स के लिए बहुत बड़ी ये खुशखबरी है, क्योंकि उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि बहुत जल्द आपकी नई vacancy आने वाली है। तो ये मैं पूरा सबूत दिखाऊंगा। एक्चुअली रेलवे ने ये एक नोटिस जारी किया है और उसमें वो साफ साफ रेलवे ने मेंशन किया है। तो बने रहिएगा वीडियो पे पूरा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और लाइक कर दीजिएगा। जो भी नए हैं मेरे चैनल पे वो लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए मिलता हूँ, देखता हूँ कि क्या क्या अपडेट निकल कर आई है। ये जो सबसे पहला जो अपडेट है ये एक्चुअली अभी जो करंट में ज्वाइनिंग चल रही है रेलवे की, ग्रुप डी की जो ज्वाइनिंग चल रही है प्रोसेस, तो एक्चुअली ये अपडेट निकल कर, ये एक रेलवे ने नोटिस जारी किया है, मतलब एक आरटीआई लगाया गया था नॉर्दर्न रेलवे फिरोजपुर के एक कैंडिडेट के द्वारा। तो ये अपडेट सभी की है, थोड़ा ध्यान से इसे सुनिएगा। नॉर्दर्न रेलवे फिरोजपुर डिवीज़न द्वारा एक आरटीआई लगाया गया था रेलवे में। तो कैंडिडेट ने एक्चुअली पूछा था कि out of 579 pointsman 350 appointment letters have come and how long will rest joining letter come. तो ये क्वेश्चन बहुत ही सही है और यही क्वेश्चन सभी को आरटीआई में पूछना चाहिए। तो मैं तो बोल रहा हूँ दोस्तों कि जिनकी भी joining process अभी अधूरी है और जिनको डाउट है वो एक आरटीआई ज़रूर लगाइए और अपनी क्वेश्चन ज़रूर पूछिए। तो देखिए आंसर क्या यहाँ पे बोला गया है, actually process to send offer of appointment of remaining candidate of assistant pointsman is under process. After completing of all process after of appointment will be sent to remaining candidate. मतलब उन्होंने यही साफ साफ दोस्तों बोला है कि अपॉइंटमेंट की जो भी प्रोसेस है वो अभी इन प्रोग्रेस चल रही है और जो भी कैंडिडेट्स बचे हुए हैं उनका भी ज्वाइनिंग बहुत जल्द आ जाएगा। तो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो पर पहले ही आप लोग सभी को बोल दिया है कि रेलवे ने दिसंबर तक जो भी vacancy है सभी डिवीज़न में वो सभी भरने की आदेश दिया है। और अभी जो प्रोसेस चल रही है सेफ्टी कैटेगरी की पोस्ट के लिए, मतलब ग्रुप डी की पोस्ट के लिए, तो उससे रेलवे ने ये साफ साफ आदेश दिया है सभी जोनल डिवीज़न्स को कि जुलाई अगस्त तक ये सभी vacancy भर दी जाए और ग्रुप डी की प्रोसेस कंप्लीट कर दी जाए। तो मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों कि अगस्त तक तो नहीं हो, आ, हाँ अगस्त तक तो नहीं हो पाएगी, ये अगस्त लास्ट तक ज़रूर होगी और ये मुझे लगता है कि सितंबर भी एंटर कर ही जाएगी, सितंबर भी लग ही जाएगा। बट अगस्त तक मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि 90% कैंडिडेट्स का joining letter आ जाए या फिर उनको अपडेट मिल जाए उनके मेल पे। तो आप अपने मेल पे रेगुलर अपडेट रहिएगा और जो नंबर है आपकी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड वाली उसे रिचार्ज ज़रूर करा के रखिएगा दोस्तों। तो चलिए देखता हूँ जो दूसरी अपडेट है आज की।
नई vacancy के रिगार्डिंग उसमें बहुत मेन टॉपिक उसमें मेंशन है। देखिए एक्चुअली ये आपकी जीडीसी के तहत आई है, मतलब जीडीसी की vacancy के लिए एक नोटिस रेलवे ने जारी किया है। इसमें देखिए ये जीडीसी की vacancy है, बट इसमें ये पॉइंट दोस्तों छुपा हुआ है कि नई vacancy कब आएगी और कितनी मात्रा में आएगी, मतलब नई vacancy के रिगार्डिंग इसमें अपडेट छुपा हुआ है। तो चलिए देखते हैं इसमें आखिर क्या बताया गया है। General department competitive examination for filling up 25% of the direct recruitment quota vacancies. तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था प्रीवियस वीडियो पे आपने कि जीडीसी के तहत 25% फिल किया जाएगा पोस्ट, और जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी, मतलब जो ओपन भर्ती निकाली जाती है NTPC, ALP, group D सभी की, रेलवे की सभी vacancy के लिए, तो उसे 60% भरा बढ़ा दिया गया है और 60% की vacancy मतलब 60% की सीट ओपन भर्ती के तहत भरी जाएगी। तो फिर देखिए इसमें क्या लिखा गया है, it has been decided to conduct GDC in critical safety categories in a centralised manner for all the zonal railways, the instructions will respect to which are as under. तो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि रेलवे अभी प्रोसेस थोड़ी फास्ट कर रही है, क्योंकि दिसंबर तक रेलवे में, दिसंबर तक रेलवे को आदेश दिया गया है कि सभी पोस्ट जो भी है vacancy जो भी डिवीज़न में जो भी जोन में खाली है वो सभी दिसंबर तक भर दी जाए या फिर उसकी अपडेट बाहर निकाल दी जाए, ताकि उसके रिगार्डिंग जो भी vacancy है वो vacancy निकाली जाए ओपन भर्ती के लिए या जीडीसी के तहत, लेकिन उसे भरा जाए बहुत जल्द, दिसंबर तक कंप्लीट करने के लिए आदेश दिया गया है दोस्तों। फिर यहाँ पर देखिए 25% of direct recruitment vacancy including vacancies occurring in the assessment period from 1/7 to 1/7/25 in the following specified safety categories of zonal railways shall be uh, shall be remarked for recruit, for recruitment through GDC. The GDC examination is proposed to be held by a centralized agency as per the examination pattern for these categories by RRB, detail of which will be shared in due course. दूसरे नंबर पर देखिए दोस्तों, application may be invited from eligible server regular employees. ये लाइन भले लिखा हुआ है कि रेगुलर जो सर्वे एम्प्लॉयज़ है वो भरेंगे जीडीसी, बट अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आगे की लाइन में जो New vacancy आने के रिगार्डिंग अपडेट है। तो ये वाली लाइन पहले देख लेते हैं कि including from the related PUs as per extant norms for the critical safety categories of zonal railways other than workshop Via assistant loco pilot, technician, junior engineer and train manager. यही चारों पोस्ट पे vacancy आएगी जीडीसीई के तहत और ओपन भर्ती के तहत। देखिए दोस्तों, assistant loco pilot, technician, junior engineer और ट्रेन मैनेजर, इन्हीं पोस्ट पे vacancy आने वाली है। तो आप लोग प्रिपेयर रहिएगा। चलिए देखते हैं तीसरा पॉइंट क्या है। All RRC will publish a single notification on their website from fifteen seventh of twenty twenty three, giving by one month time to employees for applying against the above assessed vacancies notified as below. तो यही बताया गया है कि देखिए date of publication notification website पंद्रह सात, मतलब पंद्रह जुलाई को ये vacancy आने वाली है जीडीसीई की दोस्तों। Opening date of time of online registration filling वो भी पंद्रह से ही स्टार्ट होगी। बट देखिए यहाँ पर आगे क्या लिखा गया है, examination pattern for the for the recruitment for these category will be similar to that RRBs and will entail common examination for technician and ALP first group junior engineer of various departments. तो ये दोस्तों पोस्ट के रिगार्डिंग है। अब मैं आता हूँ अगले पॉइंट पे जहाँ पर यह बताया गया है कि आपकी new vacancy आने वाली है। सिक्स नंबर पॉइंट में देखिए दोस्तों ये साफ साफ बताया गया है, all railways are directed to ensure that the timeline for notification and invitation of applications are adhered without fail and to be read readiness with detail of eligible candidate, uh, with detail of eligible applications in each category of group by one ten twenty twenty three. मतलब यही बताया गया इसमें दोस्तों कि जो भी vacancy डायरेक्ट vacancy आने वाली है या जीडीसी की vacancy जो चल रही है उसे अक्टूबर तक फिल किया जाना चाहिए। जो vacancy आने वाली है मतलब अक्टूबर तक जितनी भी vacancy है वो सारा इस पे नोटिफिकेशन इनवाइट किया जाए। देखिए आठ नंबर पॉइंट के नीचे देखिए दोस्तों ये साफ साफ आपको बताया गया है new vacancy के लिए। पहले आठ नंबर पॉइंट में क्या लिखा हुआ है वो देख लेते हैं। It may be ensure that in case adequate suitable candidates are not available through this GDC. ये लाइन पर देखिएगा दोस्तों साफ साफ लिखा हुआ है it may be ensure that in case, मतलब अगर जीडीसी के तहत कैंडिडेट अगर पूरी नहीं मिले, मतलब जिनकी जितनी कैंडिडेट उनको चाहिए रेलवे को, आ, मान लीजिए अगर रेलवे को 200 कैंडिडेट चाहिए और जीडीसी के तहत अगर जो 200 कैंडिडेट उनको नहीं मिलते हैं, या फिर मान लीजिए 5000 की पोस्ट है और जीडीसी के तहत सिर्फ कुछ ही कैंडिडेट मिलते हैं, मतलब सीट पूरी नहीं भर पाती है, तो यहाँ पर बताया गया है कि vacancies remaining are added to the direct recruitment quota vacancies plan to be filled in near future. मतलब ये साफ साफ बताया गया कि अगर सीट पूरा नहीं भरा जाए जीडीसी में तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के द्वारा vacancy निकाला जाएगा। तो यही मैं बोलना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली सीट नहीं भरेगी दोस्तों, वो कभी नहीं भरती है, तो आप लोग रेडी रहिएगा। ये पूरी हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि आपकी vacancy बहुत जल्द आने वाली है।
और ALP के लिए जैसे मैंने बोला है कि दस हज़ार vacancy आएगी और NTPC की भी vacancy आने वाली है दोस्तों। तो आप लोग प्रिपरेशन अपना जारी रखिएगा, क्योंकि ये vacancy बहुत जल्द आने वाली है। अक्टूबर तक सभी vacancy जारी करने के लिए आदेश दिया गया है और दिसंबर तक मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि सारे जोन अक्टूबर से दिसंबर के बीच ही अपनी vacancy निकाल कर जारी कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए, यही दो अपडेट थी मेरे पास आज दोस्तों, जो मैं आप लोगों को बताया अभी। तो आप लोग रेडी रहिएगा, जो भी new vacancy के रिगार्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग इसी नोटिफिकेशन के तहत अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत कर लीजिएगा। और क्योंकि आने वाले दो से तीन महीने में ही आप लोगों के लिए vacancy आने वाली है, तो जितनी भी हो दोस्तों आप लोग रेडी रहिएगा नई vacancy के लिए, और बड़ी मात्रा में vacancy आने वाली है। तो यही अपडेट थी। और ज्वाइनिंग की प्रोसेस जो है मैंने वो भी आप लोगों को बताया कि अगस्त तक आपकी सभी की कंप्लीट होने की मैक्सिमम चांस है। सभी को जो भी नोटिफिकेशन आएगा, मतलब जो भी अपडेट मिलेगी, मेल पे मिलेगी या फिर मोबाइल पे मिलेगी, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। तो आप लोग रेगुलर अपडेट दोस्तों रहिएगा अपने मेल और नंबर से, क्योंकि अगस्त लास्ट तक मैक्सिमम लोगों को अपडेट मिल ही जाएगी ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ अपने अगले वीडियो पे आप सभी से फिर से। लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और चैनल को शेयर कर दीजिएगा ताकि ये अपडेट सभी को मिल पाए। जय हिंद, धन्यवाद।